नमस्कार दोस्तों चली आज सुनते हैं मुश्री प्रिम्चंद के दोरा लिखी कहानी जुलूस चली दोस्तों कहानी शुरू करते हैं पूर्ण सुराज का जुलूस निकल रहा था कुछ युबक कुछ बूले हैं कुछ बालक जंडियां और डंडे लिए बंदे मातरम गाते हुए मौल के सामने से निकले दोनों तरफ दर्शकों की दिवारें ख़नी थी मानो उन्हें सो लक्ष से कोई सरुका नहीं है मानो ये कोई तमाशा है और उनका काम केवल खड़े खड़े देखना है शम्बु नात ने दुकान की पट्टी पर खड़े होकर अपने पडोसी दिन दयाल से कहा सब के सब काल के मुह में जा रहे हैं आगे सबारों का दल मार मार कर भगा देगा दिन दयाल ने कहा महात्मा जी भी सट्या गए है जुलूस निकालने से सुराज मिल जाता तो अब तक कब का मिल गया होता और जुलूस में है कौन लोग देखो लॉंडे लफंगे सिर्फिरे शेहर का कोई भी बड़ा आदमी नहीं मैकू चट्टियों और सिलीपरों की माला गर्दन में लटकाय खड़ा था इन दोनों सेटों की बातें सुनकर हसा शंभू ने पूछा क्यों हसे मैकू आज रंग चोखा मालूम होता है मैकू बोला हसा इस वात पर जो तुमने कही कि कोई बड़ा आदमी जुलूस में नहीं है बड़े आदमी क्यों जुलूस में आने लगे उन्हें सो राज में कौन आराम नहीं है बंगलो और महलों में रहते हैं मोटरों पर घुमते हैं सहाबों के साथ दाबतें खाते हैं कौन तकलिफ है मरतो हम लोग रहे हैं जिन्हें रोटियों का ठिकाना नहीं इस बखत कोई टेनिस खिलता होगा कोई चाय पीता होगा कोई ग्रामो फोन लिए गाने सुनता होगा कोई पारकी सेर करता होगा इहां पुलिस के कोड़े खाने कौन आए तुमने भी भली कही शंभू बोला तुम ये सब बातें क्या समझोगे मैकू जिस काम में चार बड़े आदमी अगुआ होते हैं उसकी सरकार पर भी धाक बैठ जाती है लॉंडो लफंगों का गोल भला हाक्मों की निगा में क्या जचेगा मैकू ने ऐसी दृष्टी से देखा जो कह रही थी इन बातों के समझने का ठीका कुछ तुम ही नहीं लिया है और बोला बड़े आदमी को तो हमी लोग बनाते बगारते हैं या कोई और कितने ही लोग जिने कोई पूछता भी न था हमारे ही बनाए बड़े आदमी बन गए और अब मोटरों पर निकलते हैं और हमें नीच समझते हैं यह लोगों की तकदीर की खूबी है कि जिसकी जरा बढ़ती हुई और उसने हमसे आँखें फिर ली हमारे लिए तो बड़ा आदमी भही है जो लंगोटी बांदे नंगे पाउं गूमता है जो हमारी दशा को सुधाने के लिए अपनी जान हतेली पर लिए फिरता है और हमें किसी बड़े आदमी की परवा नहीं सच पूछो तो इन बड़े आदमीों ने ही हमारी मिट्टी खराब कर रखी है इन्हें सरकान ने कोई अच्छी सी जगे दे दी बस उसका दम भनने लगे दीन दयाल नया दरोगा बड़ा जिल्लाद है चोरास्ते पर पहुंचते ही हंटल लेकर पिल पड़ेगा फिर देखना सब कैसे दुम दबा कर भागते हैं मज़ा आएगा जुलूस उ सदिंता के नशे में चूर चोरास्ते पर पहुंचा तो देखा आगे सभारों और सिपाईयों का एक दस्ता रास्ता रो के खड़ा है सहसा दरोगा बीरबल सिंग घोड़ा बढ़ा कर जुलूस के सामने आ गए और बोले तुम लोगों को आगे जाने का हुकम नहीं है जुलूस के बूले नेता अबरहीम अली ने आगे बढ़ कर कहा मैं आपको इत्मिनान दिलाता हूँ किसी किसम का दंगा फसाद ना होगा हम दुकाने लूटने या मोटरे तोडने नहीं निकले है हमारा मकसद इससे कहीं उचा है बीरबल मुझे ये हुकम है कि जुलूस इहां से आगे ना जाने पाए इबरहीम आप अपने अफसरों से जराप पूछना लें बीरबल मैं इसकी कोई जरूरत नहीं समझता इबरहीम तो हम लोग यहीं बढ़ते हैं जब आप लोग चले जाएंगे तो हम निकल जाएंगे बीरबल इहां ख़ड़े होने का भी हुकम नहीं है तुमको बापस जाना पड़ेगा इबरहीम ने गंभीर भाव से कहा बापस तो हम ना जाएंगे आपको यह किसी को भी हमें रोकने का कोई हक नहीं आप अपने सबारों, संगीनों और बंदूकों के जोड से हमें रोकना चाहते हैं रोक लीजिए मगर आप हमें लोटा नहीं सकते ना जाने वो दिन कब आएगा जब हमारे भाई बंद ऐसे हुकमों की तामिल करने से साफ इनकार कर देंगे जिनकी मनशा महेज कौम को गुलामी की जंजीरों में जक्ले रखना है बीरबल ग्रेजुएर्ट था उसका बाप वो सुप्रेंटेंड पुलिस था उसकी नसनस में रौब भरा हुआ था अपसरों की दृष्टी में उसका बड़ा सम्मान था खासा गोरा चिट्था नीली आँखों और भूरे बालों बाला तेजस्वी पुर्ज था शायद जिस वक्त बहकोट पहन कर उपर से हैट लगा लेता तो भूल जाता था कि मैं भी यहां का रहने बाला हूँ शायद वो अपने को राज करने बाली जाती का अंग समझने लगता था मंगर इबरहीम के शब्दों में जो तरसकार भरा हुआ था उसने उसे जरादेर के लिए लजजित कर दिया पर मौामला नाजुक था जुलूस को रास्ता दे देता तो जब आप तलब हो जाएगा बहीं खड़ा रहने देता तो ये सब ना जाने कब तक खड़े रहें इस संकट में पड़ा हुआ था कि उसने डी-एस-पी को घुलूस पर आते देखा अब उस सोच विचार का समयना था यही मौका था कारगुजारी दिखाने का उसने कमर से बेटन निकाल लिया और घुलूस पर चड़ाने लगा उसे देखते ही और सवारों ने भी घुलूस पर चड़ाना शुरू कर दिया इबरहीम दरोगा के घुलूस के सामने खड़ा था सिर पर यह को बेटन ऐसे जोर से पढ़ा कि उसकी आँखें तिल मिला गई खड़ा नहीं रह सका सिर पकड़ कर बैठ गया उसी बक तो दरोगा जी के घुले ने दोनों पाँ उठाए और जमीन पर बैठा हुआ इबरहीम उसकी टापों के नीचे आ गया जुलूस अभी तक शांत खड़ा था इबरहीम को गिरते देकर कई आदमी उसे उठाने के लिए लपके मगर कोई आगे न बढ़ सका उधर सवारों के डंडे बड़ी निर्देता से पड़ रहे थे लोग हातों पर डंडे को रोकते थे और अब इचलित रूप से खड़े थे हिंसा के भावों में पर भावित ना हो जाना उसके लिए पिर्ति छड़ कठिन होता जाता था जब आगहात और अपमान ही सैना है तो फिर हम भी इस दीवार को पार करने की क्यों नाचे अश्टा करें लोगों को ख्याल आया शहर के लाखों आदमियों की निगाहें हमारी तरफ लगी हुई है अगर यहां से यह जंडा लेकर बापस लोट जाएं तो फिर किस मुह से आजादी का नाम लेंगे मगर प्राड रक्षा के लिए भागने का किसी को ध्यान भी ना आता था यह पेट के भक्तों किराय के टटूंगों का दल ना था यह स्वधिंता के सच्चे स्वेम सेवकों का आजादी के दीवानों का संगठित दल था अपनी जिम्मेदारियों को खूब समझता था कितने ही लोगों के सिरों से खून बह रहा था ना जाने कितने लोगों के हाथ जखमी हो गए थे एक हले में ये लोग सबारों की सफों को चीर सकते थे मगर पैरों में बेड़ियां पड़े हुई थी सिद्धान्त की धरम की आदर्श की 1012 मिनट तक योँ ही डंडों की बोचार होती रही और लोग शांत खड़े रहे इस मारधार की ख़वर एक छड़ में बाजार में जा पहुँची इबरहीम घोड़े से कुचल गए कई आदमी जखमी हो गए कई के हाथ तूट गए मगर ना भी लोग पीछे फिरते हैं ना पुलिस उन्हें आगे जाने देती है मैकुने उत्तेजित होकर कहा अब तो भाई इहां नहीं रहा जाता मैं भी चलता हूँ दिन दयान ने कहा हम भी चलते हैं भाई देखी जाएगी शम्भू एक मिनट तक मौन खड़ा रहा एक एक उसने भी दुकान बढ़ाई और बोला एक दिन तो मरना ही है जो कुछ होना हो आखिर आज ही हो जाए आखिर भी लोग सभी के लिए तो जान दे रहे हैं देखते देखते अधिकांश दुकाने बंद हो गई जिसे सिध्धांत और आदर्श की परवना थी जो मरने के लिए ही नहीं मारने के लिए भी तयार थे कितनों ही के हाथों में लाटियां थी कितने ही के जेबों में पत्थर भरे हुए थे ना कोई किसी से कुछ बोलता था ना पूछता था बस सबके सब मन में एक दिरण संकल्प लिए लपके चले जा रहे थे मानो कोई घटा उम्री चली आती हो इस दल को दूर से देखते ही सबारों में कुछ हल चल पड़ी बीरवल सिंखे चेहरे पर हवाईया उड़ने लगी डीएसपी ने अपनी मोटर आगे बढ़ाई शान्ती और एहिंसा के बिरत धारियों पर डंडे बरसाना और बात थी एक उनमत दल से मकाबला करना दूसरी बात थी सबार और सिपाही पीछे खिजक लिए इबरहीम की पीट पर घोड़े ने टाप रख दी बहे अचेत जमीन पर पड़े थे इन आदमियों का शोरगल सुनकर आप ही आप उनकी आखे कुल गई एक और युबक को इशारे से बुला कर कहा क्यों कैलाश क्या कुछ लोग शहर से भी आ रहे हैं कैलाश ने उसे बढ़ती हुई घटा की और देखकर कहा जी हाँ हजारों आदमी है इबरहीम तो आब खैरियत नहीं जंडा लोटा दो हमें फौरण लोट चलना चाहिए नहीं तो तूफान मच जाएगा हमें अपने भाईयों से लड़ाई नहीं करनी फौरण लोट चलो ये कहते हुए उन्होंने उठने की चेश्टा की मगर उठना सके इशारे की देर थी संगठित सेना की भाती लोग हुक्म पाते ही पीछे फिर गए जंडियों के बासों साफों और रुमालों से चटपट एक स्टेरचर तयार हो गया इबरहीम को लोगों ने उस पर लिटा दिया और पीछे फिरे मगर क्या वो परास्त हो गए थे अगर कुछ लोगों को उन्हें परास्त मानने में ही संतोश मिले तो मिल जाए लेकिन बास्तम में उन्होंने एक यूगांत कारी विजय प्राप्त की थी बे जानते थे हमारा संगर्ष अपने ही भाईयों से है जिनके हित परिस्तियों के कारण हमारे हितों से भिन है हमें उनसे बैर नहीं करना है फिर वो ये भी नहीं चाहते कि शेहर में लूट और दंगे का बाजार गरम हो जाए और हमारे धरम्युद का अंत लूटी हुई दुकाने फूटे हुए सिर्हों उनकी बिजय का सबसे उजबल चिन ही ये था कि उन्होंने जनता की साहनुभूती प्राप्त कर ली थी लोगों जो पहले उन पर हस्ते थे आज उनका धहरी और साहस देखकर उनकी साहता के लिए निकल पड़े थे मनुबृती का ये परिवर्तन ही हमारी असली बिजय है हमें किसी से लड़ाई करने की जरूरत नहीं हमारा उद्देश केबल जनता की साहनुभूती प्राप्त करना है उसकी मनुबृतियों को बदल देना है जिस दिन हम इस लक्ष पर पहुँच जाएंगे उसी दिन स्वराज सुर्य उद्दे होगा तीन दिन गुजर गए थे तीन दिन गुजर गए थे बीरबल सिंग अपने कमरे में बैठे चाय पी रहे थे और उनकी पतनी मिठ्धन बाई शिशू को गोद में लिए सामने खड़ी थी बीरबल सिंग ने कहा मैं क्या करता उस वक्त पीछे डियस पी खड़ा था अगर उन्हें रास्ता दे देता तो अपनी जान मुसीबत में फस्ती मिठ्धन बाई ने सेरे हिला कर कहा तुम कम से कम इतना तो कर ही सकते थे कि उन पर डंडे ना चलाने देते तुम्हारा काम आदमियों पर डंडे चलाना है क्या तुम ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें रोक सकते थे कल को तुम्हें अपरादियों को बेंत लगाने का काम दिया जाए तो शायद तुम्हें बड़ा आनन्द आएगा क्यों बीरबल सिंग ने खिसिया कर कहा तुम तो बात नहीं समगती हो मिठन भाई बोली मैं खूब समगती हूँ डी एस पी पीछे खड़ा था तुमने सोचा होगा ऐसी कारवजारी दिखाने का अफसर शायद फिर कभी मिले या ना मिले तुम क्या समगते हो उस दल में कोई भला आदमी न था उसमें कितने आदमी ऐसे थे जो तुम्हारे जैसों को नौकर रख सकते हैं बिद्या में तो शायद अधिकांश तुमसे बड़े हुए ही होंगे मगर तुम उन पर डंडे चला रहे थे और उन्हें घोडों से कुचल रहे थे बहरी जवा मर्दी बीरवल सिंग ने बेहयाई की हसी के साथ कहा डियेसपी ने मेरा नाम नोट कर लिया है सच दरोगा जी ने समझा था कि ये सूचना देकर वो मिठन बाई को खुश कर देंगे सजनता और भलमन सी आदी उपर की बाते हैं दिल से नहीं जवान से कही जाती है सौर्थ दिल की गहराईयों में बैठा होता है बेगंभीर विचार का विशे है मगर मिठन बाई के मुख पर हर्ष की कोई रेखा नजन आई उपर की बातें शायद गहराईयों तक पहुँच गई थी बोली जरूर कर लिया होगा और शायद तुम्हें जल्दी तरक्की भी मिल जाए मगर बेगंभीर नहों के खुन से हाथ रंकर तरक्की पाई तो क्या पाई ये तुम्हारी कारगुजारी का इनाम नहीं तुम्हारे देश द्रोह की कीमत है तुम्हारी कारगुजारी का इनाम तो तब मिलेगा जब तुम किसी खुनी को खोज निका लोगे किसी डूपते हुए आदमी को बचा लोगे एक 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 सिपाही ने बरामदे में खड़े होकर कहा खुजूर ये लिफाफा आया है बीरबल सिंग ने बाहर निकल कर लिफाफा ले लिया और भीतर की सरकारी चिट्थी निकाल कर पढ़ने लगे पढ़कर उसे मेजबर रख दिया मिठन बाई ने पूछा क्या तरक्की का परवाना आ गया बीरबल सिंग ने जहिप कर कहा तुम तो बनाती हो आज फिर कोई जुलूस निकलने बाला है मुझे उसके साथ रहने का होकम हुगा है मिठन फिर तो तुम्हारी चांदी है तैयार हो जाओ आज फिर बैसे ही शिकार मिलेंगे खूब बढ़ बढ़ कर हाथ दिखलाना डियस्पी भी जरूर आएंगे अब की तुम इंस्पेक्टर हो जाओगे सच बीरबल सिंग ने माथा से कोड़ कर कहा कभी कभी तो तुम बेसर पैर की बातने करने लगती हो मालो मैं जाकर चुपचाप खड़ा रहूं तो क्या नतीजा होगा मैं नालायक समझा जाओंगा और मेरी जगे कोई दूसरा आदमी भेज दिया जाएगा कहीं शुभा हो गया कि मुझे सुराज जो बादियोंने से सहानुभूती है तो कहीं का भी ना रहूंगा अगर वर्खास्त भी ना हुआ तो लेन की हाजरी तो हो ही जाएगी आदमी जिसों दुनिया में रहता है उसी का चलन देखकर काम करता है मैं बुद्धिमान ना सही पर इतना जानता हूं कि ये लोग देश और जाती का उद्धार करने के लिए ही कोशिच कर रहे है ये भी जानता हूं कि सरकार इस ख्याल को कुचल डालना चाहती है ऐसा गधा नहीं हूं कि गुलामी की जिन्दगी पर गर्ब करूं लेकिन परिस्तिती से मजबूर हूं बाजे की आभाज कानों में आई बीरबल सिंग ने बाहर जाकर पूछा मालूम हुआ सुराज बालों का जुलूस आ रहा है चटपट बर्दी पहनी साफा बांधा और जेब में पिस्तोर रखकर बाहर आ गए एक छड़ में गोड़ा तयार हो गया कॉंस्टेबल पहले से ही तयार बैटे थे सब लोग डबल मार्च करते हुए जुलूस की तरफ चले यह लोग डबल मार्च करते हुए कोई 15 मिनट में जुलूस के सामने पहुँच गए इन लोगों को देखते ही अगर तो कंठों से बंदे मातरम की एक धोनी निकली मानो मेग मंडल में गर्जन का शब्द हुआ हो फिर सन्नाटा चा गया उस जुलूस में और इस जुलूस में कितना अंतर था बहस्वराज के उत्सब का जुलूस था यह एक शहीद के मातम का तीन दिन के भीशर जुर और बेदना के बाद आज उस जीवन का अंतो गया जिसने कभी पद की लानसा नहीं की कभी अंधिकार के सामने सिर्ण नहीं जुकाया उन्होंने मरते समय बस्यत की थी कि मेरी लाश को गंगा में नहला कर दफन किया जाए और मेरे मजार पर सुराज का जंडा खड़ा किया जाए उनके मन्ने का समचार फैलते ही सारे शहर पर मातम का परदासा पड़ गया जो भी इस खबर को सुनता था इस तरहे चौक पड़ता था जैसे उसे गोली लग गई हो और तुरंत उनके दर्शनों के लिए भागता था सारे बाजार बंध हो गए एकों और तांगों का कहीं पता ना था जैसे शहर लुट गया हो देखते देखते सारा शहर उमर पड़ा जिस वक्त जनाजा उठा लाख सबा लाख आदमी साथ थे कोई आँख ऐसी न थी जो आँसों से लाल ना हो बीरबल सिंग अपने काउंस्टेवलों और सबारों को पांच-पांच गज के फासले पर जलूस के साथ चलने का हुकम देकर खुद पीछे चले गए पिछली सफों में कोई पचास गज तक महलाएं थी दरोगा ने उनकी तरफता का पहली ही कतार में मिठ्धन बाई नजर आई बीरबल को बिस्वास ना आया फिर ध्यान से देखा बही थी मिठ्धन ने उनकी तरफ एक बार देखा और आखें फेल नहीं पर उसकी एक चितवन में कुछ ऐसा था कुछ ऐसा धिकार, कुछ ऐसी लज्जा, कुछ ऐसी ब्यथा और कुछ ऐसी घ्रना भरी हुई थी कि बीरबल सिंग की देह में सिर से पाउं तक संसनी सी दोड़ गई भै अपनी दृष्टी में कभी इतने हलके, इतने दुरबल और इतने जलील ना हुए थे सहसा ये के युपती ने दरोगा जी की तरफ देकर कहा कोतवाल सहब कहीं हम लोगों पर डंडे ना चला दीजिएगा आपको देकर तो भै हो रहा है दूसरी बोली, आप ही के कोई भाई तो थे जिन्होंने उसो माल के चौरास्ते पर इसो पुरुस पर आगात किये थे मिठन ने कहा, आपके कोई भाई ना थे, बलकि आप खुद थे बीतियों हो मुह से आवाजे निकली, अच्छा, ये बही महाशे है महाशे, आपको नमशकार है ये आपकी ही किरपा का फल है, कि आज हम भी आपके डंडे के दर्शन के लिए आख़डी हुई है बीरबल ने मिठन बाई की और आखों का भाला चलाया, पर मुह से कुछ न बोले एक तीसरी महला ने फिर कहा, हम एक जलसा करके आपको जैमाला पहनाएंगे और आपका ये शोगान करेंगे चौती ने कहा, आप बिलकुल अंग्रेज मालूम होते हैं, जब ही तो इतने गोरे हैं एक बुड़िया ने आँखें चड़ा कर कहा, मेरी कोख में ऐसा बालक जन्मा होता तो उसकी गर्दन मरोड देती एक युपती ने उसका तरसकार करके कहा, आप भी खूब कहती है माता जी, कुट्टे तक तो नमक का हलक अता करते हैं, फिर ये तो आदमी है बीरबल अब और ना सुन सके, घोड़ा बढ़ा कर, जुलू से कई गज पीछे चले गए, मर्द लज्जित करता है, तो आमें किरोध आता है, इस तरहां लज्जित करती है, तो गिलानी उत्पन होती है बीरबल सिंग की इस वक्त इतनी हिम्मत ना थी, कि उन्हों महलाओं के सामने जाते, अपने अफसरों पर किरोध आया, मुझी को बार बार क्यों इन कामों के लिए चुना जाता है, और लोग भी तो हैं, उन्हें क्यों नहीं लाया जाता, क्या मैं ही सबसे गया भीता हूँ क्या मैं ही सबसे भावशून हूँ, मिठी इस वक्त मुझे दिल में कितना कायर और नीच समझ रही होगी, शायद इस वक्त मुझे कोई मार डाले, तो भी वो जबान ना खोले, शायद मन में परसन होगी, कि अच्छा हुगा, अभी कोई जाकर सहाब से कह दे, कि बीरबल सि भी बेफिकर हैं, कॉलेजियों और स्कूलों के लड़के, मजदूर, पेशे बर, इन्हें क्या चिंता, चिंता तो हम लोगों को है, जिनके बाल बच्चे हैं, और कुल मरियादा का ध्यान है, सबकी सब मेरी कैसी घूर रही थी, मानों खा जाएंगी, जुलूस शहर की एक नया गर्व जलकता हुआ मालूम होता था, इस फूर्ती थी बिरक्षों के चेहरों पर, उत्सा यबोकों के और गर्व रमणियों के, ये स्वराजी के पत पर चलने का उल्लास था, अब उनको यातरा का लक्ष अग्यात ना था, पत्थों बिरस्टों की भाती इधर का कर रोना न था, स्वधिंता का सुनहरा शिखर सुदूर आकाश में चमक रहा था, ऐसा जान पड़ता था, कि लोगों को बीच के नालों और जंगलों की परवा नहीं, सब उसो सुनहरे लक्ष पर पहुँचने के लिए उत्सुक हो रहे हैं, ग्यारा बस्ते बस्ते जुल कर काला हो गया था, सिर के बड़े बड़े बाल, खून जम जाने से किसी चितरकार की तूलिका की भाती चिमट गए थे, कई हजार आदमी इस शहीद के अंतिम दर्शनों के लिए मंदल बांद कर खड़े हो गए थे, बीरबल सिंग पीछे घोड़े पर सवार खड़े थे, लाठी की चोट उन्हें भी नजर आई, उनकी आतमा ने उन्हें जोड से धिका रहा, बहचब की और ना ताक सके, मुह फेर लिया, जिस मनुश के दर्शनों के लिए, जिनके चर्णों की रज मस्तक पर लगाने के लिए, लाखों आदमी बिकल हो रहे हैं, उसका मैंने इतन अपमान किया, उनकी आतमा इस समय स्विकार कर रही थी, कि उस निर्दे पिरहार के, उस निर्दे पिरहार में कर्तब के भाव का लेश भी ना था, केबल सुर्थ था, कार गुजारी दिखाने की हबस, और अफसरों को खुश करने की लिपसा थी, हजारों आखें किरोद से भरी हुई, उनकी ओर देख रही थी, पर वो सामने ताकने का साहत भी ना कर पा रहे थे, एक कॉंस्टेवल ने आकर प्रिशंसा की, खुजूर का हाथ गहरा पड़ा था, अभी तक खोपड़ी खुली हुई है, सबकी आखें खुल गई, बीरबल ने उपेक्चा की, मैं इस सरकश किसे कहते हैं? दो बज रहे थे, मिठन भाई, इस्तरियों के साथ साथ कुछ दूर तक तो आई, पर कुंस्ट पार्क में आकर ठटक गई, घर जाने को इच्छान हुई, भैजीर्ण, आहत, रक्त, रंजित शब, मानुस के अंता इस्थल में बैठा उसे धिका रहा था, पती से उसका मन इ गेर तक पारक में घास पर बैठी सोचती रही, पर अपने कर्तब का कुछ निश्य ना कर सकी, मैं के जा सकती थी, किन्तू बहां से महीने दो महीने में फिर इसी घराना पड़ेगा, नहीं, मैं किसी की आशरित ना बनूँगी, क्या मैं अपने गुजर बसर को भी नहीं कमा सकती, उसने सुयम भाती भाती की कशनाईयों की कलपना की, पर आज उसकी आत्मा में न जाने इतना बल कहां से आ गया, इन कलपनाओं को ध्यान में लाना ही, उसे अपनी कमजोरी मालूम हुई, सहसा उसे इबरहीम अली की बिरद्धा बिद्भा का ख्याल आया, उसने सुना बहे दिल में सोचती जाती थी, मैं उनसे मिलूंगी कैसे, उनसे क्या कहूंगी, उन्हें किन शब्दों में समझाऊंगी, इन्ही बिचारों में डूबी हुई, बहे इबरहीम अली के घर पर पहुँच गई, माकान एक गली में था, साफ सुत्रा, लेकिन दौर पर हसरत बर जिदान दिया था, उसके सामने सादे कपड़े पहने एक यूबक खड़ा, आँखों में आसु भरे, ब्रद्धा से बातने कर रहा था, मिठ्धन उस यूबक को देखकर चौंक पड़ी, बहे तो बीरबल सिंग थे, उसने क्रोध मैं आशरीय से पूँचा, तो मेहा कैसे आ अपने अपराद छमा कराने आया हूँ, मिठन के गोरे मुखडे पराज, गर्भ उल्लास और प्रेम की जो उजबल विभूती नजर आई, बहे अकत्निय थी, ऐसा जान पड़ा, मानोस के जन्मों जन्मांतर के कलेश मिट गए हैं, बहे चिंता और माया के बंधनों से मुक् जीजिए इसे एक लाइक करना, हमारे चैनल को सबस्क्राब जरू कर लेना, जिसे की ऐसी ही मनोहर कानिया आप लोगों को मिलती रहें, मिलते हैं दोस्तों अगली किसी नई कहानी में